तो तीन चार महीने पहले जब इनके लोगों ने मुझे बताया कि मनीश जी को गिरफ्तार करने वाले है मैंने का मनीश ने क्या कर दिया क्या केस है तो फ़े ने बताया अब कोई केस नहीं है कुछ मिला नहीं है ढूनड रहे tw Angst ऐं कुछ बना रहे मनीश जी को गिरफतार करने वाली है, मैंने तो आपको तीन-चार महीने पहले बता दिया था, इनके लोगों ने हमें बताया था कि मनीश जी को ये गिरफतार करने वाले हैं, जल्दी गिरफतार करने वाले हैं, तीन-चार महीने पहले बताया था, मैंने प्रेस काउंफरेंस क करके उसके वाद अपने कई भाशनों में असेंबली में मैंने कहा था कि मनीश को गिरफतार करने वाले हैं तो तीन-चार महीने पहले जब इनके लोगों मुझे बताय कि मनीश जी को गिरफतार करने वाले हैं मैंने का मनीश ने क्या कर दिया क्या केस है तुन्हें ने बताया भी कोई केस नहीं है कुछ मिला नहीं है धून रहे हैं कुछ बना रहे हैं तो अब हमारे देश के अंदर एक नया सिस्टम लागू किया गया है पहले यह किया जाता है कि किस आदमी को जेल भेजना है और फिर उसके खिलाफ एक मन गडंत जूटा केस बनाया जाता है और उसे जबरदस्ती जेल भेजा जाता है एक नया सिस्टम हमारे देश के अंदर अब लागू हूँ है मीडिया से अभी तक जो मुझे पता चला है कि जो जो यह आरोप प्रत्यारोप लगाया जा रहे हैं मैंने सारा अभी चेक कराया पूरा का पूरा केस बिल्कुल जूटा है बिल्कुल जूटा है उसमें रत्ती भर की भी सच्चाई नहीं है मैं मनीज सिसोधिया को 22 साल से जानता हूं सन 2000 में पहली बार मिला था मनीज जी से एक बेहत कटर इमानदार आदमी है कटर देश भगता आदमी है हमारे देश में पिछले 75 साल में सरकारी स्कूलों का बेड़ा गर्क कर दिया था इन सारी सरकारों ने मिलके इन सारी पार्टियों ने मिलके बहुत बुरा हाल कर दिया था इन लोगों ने करोडो करोडो बच्चे गरीबों के बच्चे जो इन सरकारी स्कूलों में पढ़ते थे उनका भविश्य अंधकार में था कोई उमीद नहीं थी गरीब का बच्चा गरीब बनेगा अमीर का बच्चा अमीर बनेगा गरीब का बच्चा मजदूरी करेगा रिक्षा चलाएगा अमीरों के बच्चे अमीर बनेंगे यह एक सिस्टम पूरे देश के अंदर लागो हो गया था पहली बार आम आदमी पार्टी की जब सरकार बनी दिल्ली के अंदर मनी सिसोधिया जी एजुकेशन मिनिस्टर बने दिल्ली के अंदर भी सरकारी स्कूलों का बहुत बुरा हाल था दिल्ली के अंदर मनी सिसोधिया ने रात दिन मेहनत करके दिल्ली के सरकारी स्कूलों को शांदार बनाया, ऐसा बनाया कि अब अमीर लोग भी अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भरती करा रहे हैं, अमीरों के और गरीबों के बच्चों को एक जैसी शिक्षा मिल रही है, दिल्ली के सरकारी स्कूलों के उपमंदर एक ही डेस्क पे एक जज़ का एक अफसर का और एक रिक्षे वाला का बच्चा बैठके एक ही डेस्क पे बैठके पढ़ते हैं मनिश्य सोधिया ने किवल दिल्ली के स्कूल ठीक नहीं किये, देश के करोडों करोडों बच्चों को एक उमीद दी है कि सरकारी स्कूल भी ठीक हो सकते हैं, गरीब हो कि बच्चों का भविश्य भी अच्छा हो सकता है, सुब़े 6 बजे मनिश्य सोधिया अपने घर से निकल और अलग-अलग स्कूलों के अंदर दौरा करते हैं सरकारी स्कूलों के अंदर दौरा करते हैं मैं पूछना चाहता हूं कौन भ्रष्टाचारी ऐसा है इस दुनिया के अंदर जो सवेरे 6 वजे उठके स्कूलों के दौरे पे निकल जाता है बच्चों का भविष्य बनाना च कौन प्रश्णचारीयास है तो जेल से हमें डर नहीं लगता है में इनको थोड़ासा यह लुग समझ लें कि इनको इनको लगता होगा ली जेल से हमें डरनी लगता हुँँ एक हां तुम लोग सावरकर की और उल्द हो जिसने अंगरेजों से माफी मांगी थी हम लोग भगत सिंग के अods है जिसने आंगरेजों के सामने जुकने 상वाइब जुकनेbreaking पिछे क्यों पड़े हैं आम आदमेपाटे के पिछे क्यों पड़े है इतने हमारे MLS को ये जेल भेज चुके, सारे छूट छूट के आगए, और कोट ने जब छोड़ा तो ऐसे गंदे-गंदे और पास किये इन लोगों के खिलाफ, कि क्या जूटे सचे केस मना रहे हो, सतिंदर जहन को इन्हों ने गिरफ़तार कर लिया जूटे केस में पिछले महीन है, अब मनीज सिसोधिया जी को गिरफ़तार करने जा रहे हैं ये लोग, तो आखिर ये आम आदमी पार्टी के पीछे क्यों पड़े हैं, हम ही लोगों के पीछे क्यों पड़े हैं, तीन कारण हैं, पहला कारण, आम आदमी पार्टी वाले कट्टर इमानदार हैं, वो पूरे देश को भरोसा हो गया, आम आदमी पार्टी वाले कट्टर इमानदार है सारा देश कहता है और कुछ भी हो लड़के हैं तो इमानदार ये लोग जूटे केस बना-बना के हमारे उपर कीचड फैंकना चाहते हैं इनके यकीन नहीं कर रही है पर दुनिया खुदी कह रही है कि जूटे केस लगा रहे हैं तो जो मरजी कर लो सच सच होता है जूट जूट होता है जितना मरजी कीचड तुम भेंक लो कीचड चिपक नीरा वाहरे उपर पाक साफ हैं हम लोग, सच्चाई के रस्ते पे चलते हैं, भगवान हमारे साथ है, दूसरा कारण, यह हमारे पीछे क्यों पढ़े हैं हाथ दोके, जब से पंजाब में आम आदमी पार्टी जीती है, पूरे देश के अंदर आम आदमी पार्टी की आंधिया रही है, पूरे द ऍर देश के अंदर इनकी टकल में खड़ी हों पर मैं जैना हुआ दूम जो मर्जी कर लो आमादमी पार्टी को पूरे देश में पहलने से कोई नहीं रोख सब्चाखता है एक पूरे देश के लोगों हर आदमी चाहता है मेरा देश दुनिया का नंबर वन देश बने अब आम आदमी पार्टी से ही उम्मीद है पूरी देश के लोगों को उसको फैलने से कोई नहीं रोप सकता एक अंग्रेजी में कहावत है और तीसरा कारण यह क्यों हमेरे पीछे हाथ दोके पड़े हैं दिली के कामों को रोकना चाहते हैं दिली के अंदर जो शांदार काम हो रहे हैं सिंगापूर की सरकार पूरे दुनिया के मेयर बुलाये उन्होंने और केज़रिवाल को बुलाया कि आके इनको जरआ स्था सिखाओ कि आप दिली में क्या काम कर रों इससे बड़ी गर्व की बात क्या हो सकती है दिली के कामों के पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है ट्रंप साब की वाइफ आई थी वो हमारे स्कूल देखने जाती है ये हमारे दिली के कामों को रोकना चाहते हैं खास कर दिली में एजुकेशन और हेल्थ में बहुत शानदर काम हुए इसलिए उन्होंने पहले Health Minister को जेल में डाला और अब Education Minister को इन्होंने जेल में डाला पर मैं दिल्ली के और देश के लोगों को यकीन दिनाना चाहता हूं कि काम नहीं रुखेंगे इन्होंने सतिंदर जैनको दो मेहीने से जेल में है दो मेहीने रक लिए इतीन मेहीने रिख लेगे चार मनें फर निकलाएंगे मनि से सोदिया जे जेल भेजेंगे महीना दो महीना कब तक में रखेंगे जूटा केस है, कोट में जाके गिर जाएगा, डांट पड़ेगी इनको देख लेना, मनी से सोधियाजी बाहर निकलाएंगे, काम नहीं रुखेगा, 75 साल में इन पार्टियों ने मिलके देश को बरबाद कर दिया, 75 साल में कितने देश हम से आगे निकल गए, क्यों, हमारे मे कोई कमी है, भारत के लोगों में कोई कमी है, सबसे इंटेलिजेंट लोग हैं भारत के लोग, इन पार्टियों ने दगा दिया है, इन्हों ने लूटा है, इन पार्टियों ने मिलके देश को लूटा है, ये अपनी लूट जारी रखना चाहते हैं, लेकिन अब देश खड था यार अगर दिल्ली में हो सकता तो 75 साल में क्यों नहीं हुआ बाकी देश में क्यों नहीं हुआ इन पार्टियों ने मिलके देश को जान बूच के गरीब रखा इन पार्टियों ने मिलके देश को जान बूच के अनपड रखा अब नहीं होगा अब मेरा देश दुनिया का नुम्बर वन देश बन के रहेगा, तुम जितने मनीश से सूधिया को जेन में डाल लो, जितने सतिंदर जेन को अर्विंद केजरिवाल को भी डाल लो, सूली पे चड़ा दो, खूब अर्विंद केजरिवाल निकलेंगे, खूब मनीश से सूधिया निकलेंगे, अब तो दे झाल झाल